कहिए कैसे हैं आप? बेटी से भूल कर भी ना कहें ये बातें। देखिए, ज़रूरी नहीं कि रोशनी चिरागों से हो, ज़रूरी नहीं कि रोशनी चिरागों से हो, बेटियां भी तो घर को रोशन किया करती हैं, बेटियां भी तो घर को रोशन किया करती हैं। और इसके लिए क्या ज़रूरी है कि उनकी परवरिश हम अच्छे से करें। भाई अच्छी अच्छी बातें उनको सिखाएं, अच्छी अच्छी बातें कहें, और कुछ बातें ऐसी हैं जो हम भूल के भी उनसे ना कहें। हम कई बार जैसे होता है ना, ज़्यादा प्यार में या ज़्यादा तकरार में कुछ ऐसा बोल जाते हैं, इंटेंशंस नहीं होती हमारी बोलने की, जाने अनजाने कुछ ऐसा बोल जाते हैं, उससे क्या होता है, उनकी परवरिश पर नेगेटिव असर पड़ता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि कुछ बातें जो हम फ्रीक्वेंटली बोल जाते हैं ना, आज मैं वो सात बातें बता रही हूँ कि कंट्रोल कीजिए उन पर, वो मत बोलिए। तो क्या है वो बातें, मैं एक एक करके आपको बताती हूँ। सबसे पहली बात, बार बार जताना तुम एक लड़की हो, तुम्हें ऐसा करना है, तुम्हें वैसा करना है, तुम्हें ये करना है, तुम्हें वो नहीं करना, बार बार जताना। इस तरह से उसको बोलते हैं, इस तरह से उससे ट्रीट करते हैं जैसे मान लो वो इस प्लेनेट की है ही नहीं, कहीं बाहर की दुनिया से आई है, इस तरह से। अब देखिए, जैसे क्या कहते हैं कि एक लड़की है, वो पैंट पहनती है, टी शर्ट पहनती है, है ना, और बॉय कट करा रखे, छोटे छोटे बाल करा रखे हैं लड़कों की तरह। क्या लड़कों की तरह रहती हो, लड़कियों की तरह रहा करो, ठीक है। एक लड़की जो लड़कियों की तरह ही रहती है, यानी कि खूब मेकअप भी करती है, फैशन भी करती है, जैसे कोई हीरोइन है या कोई टीवी एक्ट्रेस है, उसको फॉलो करती है, भाई वो जिस तरह के कपड़े पहनती है, जिस तरह से वो बातचीत करती है, जिस तरह से उसका बिहेवियर है, उसको फॉलो करती है। क्या हीरोइनों की तरह रहती हो, लड़कियों की तरह रहा करो। उसको समझ ही नहीं आता, अभी मैं अगर लड़के की तरह रहती हूँ तब लड़की की तरह रहा करो, लड़की बन के रहती हूँ तब लड़की की तरह रहा करो। अच्छा, कई बार उसका अपना कोई पॉइंट ऑफ व्यू है, वो कुछ कहना चाह रही है, उसके जो इमोशंस है ना, उसको तो एकदम से डिसमिस कर देते हैं। क्या बोलते हैं, अभी तुम छोटी हो, अभी तुम बच्ची हो, तुम्हें समझ नहीं है, सही और गलत की तुम्हें पहचान नहीं है, या तुम अभी बड़ी हो गई हो, तुम्हें ये बातें शोभा नहीं देती। उसको समझ ही नहीं आता कि ये हो क्या रहा है, भाई मैं करूं तो क्या करूं, वो कंफ्यूज हो जाती है। अब आती है दूसरी बात, कोई भी बात हो, कहीं से भी शुरू हो, हमेशा घूम फिर के ससुराल वाले क्या कहेंगे, ससुराल वाले क्या कहेंगे। अब जैसे कि एक लड़की है, खाना बनाना सीख ले, घर को साफ सुथरा रखना सीख ले, नहीं तो कल को ससुराल वाले क्या कहेंगे। या फिर जैसे लड़की है और वो ना देर से उठती है, जल्दी नहीं उठती, या बहुत टॉकेटिव है, या हंसती बहुत है, तो नाक कटवाएगी तू, ससुराल जाके नाक कटवाएगी तू। या एक लड़की बहुत खाती है, बहुत मोटी है और वो खाती भी बहुत है, या बहुत पतली है, बिल्कुल जैसे होता है ना ककड़ी की तरह टांगे हैं, हाथ हैं, बहुत पतली है, बहुत पतली है, तो कौन शादी करेगा।
कौन अपनाएगा तुझे, इस तरह की बातें। या वो कुछ जानना चाह रही है, कुछ पूछना चाह रही है, उसके मन में कोई सवाल है, तो उसके सवाल पर ही सवाल या निशान लगा देना कि तुम तो लड़की हो, कल को ये बात अगर ससुराल में पूछोगे तो निकाल बाहर करेंगे, इस तरह की बातें नहीं पूछा करते, तुम चुप रहो। या उसकी कोई अपनी पर्सनल लाइकिंग डिसलाइकिंग है, जैसे कोई मान लीजिए घर में अंकल आते हैं, उसको वो पसंद नहीं है, तो वो उनसे मिलने को ना करती है, मना करती है, तो तुम ये कैसे कर सकती हो? मतलब तुम तो ये कर ही नहीं सकती ना, तो कह ही नहीं सकती तुम, तुम्हारी अपनी लाइकिंग डिसलाइकिंग कोई नहीं है, हो ही नहीं सकती। हर बात पर पहरा, हर बात पर पहरा, मतलब कुछ करने नहीं देना, कुछ पूछ रही है उसका जवाब नहीं देना, हर बात पे पहरा। और जब वो चली जाएगी ना, फिर बोलते हैं, फिर याद कर करके बोलेंगे हमारे घर की तो रौनक ही चली गई। जब वो बोल रही है, खिलखिलाकर हंस रही है, तब तो आप पहरे लगा रहे हैं, और जब वो चली गई तो बोल रहे हैं रौनक चली गई। तो ध्यान रखना इन बातों का, ऐसे बात बात पर इस तरह से नहीं बोलना, फीलिंग्स हर्ट होती हैं, दुख होता है उसको, ठेस पहुंचती है उसको। अब आती है तीसरी बात, जहां कुछ पेरेंट्स तो बहुत ज़्यादा ये करो वो करो, ये सीखो वो सीखो, वहीं कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो कि बहुत पैम्पर करते हैं, बहुत नाजों से, जिसको बोलते हैं ना, पालते हैं बेटी को, कुछ नहीं काम करने देते, मतलब पानी का ग्लास तक भी उसको नहीं लेके पीने देते कि भाई नहीं, मतलब हम करेंगे काम, तुम क्या करोगी काम, बच्ची हो अभी, छोटी हो अभी, तो उसको कुछ काम नहीं करने देते। तो ये क्या है, ये चीज़ गलत है। ये गलत इसलिए है कि उसको रिस्पॉन्सिबल बनाना है, उसको जिम्मेदार बनाना है। कल को वो बड़ी होगी, बाहर जाएगी, भाई आप हमेशा तो साथ नहीं रह सकते ना, तो उसको सिखाइए ताकि वो काम अपने इंडिपेंडेंटली कर सके, किसी के ऊपर डिपेंडेंट ना रहे। रिस्पॉन्सिबल बनाना उसको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, इसी के साथ साथ ना उसकी प्रेज भी बहुत करते हैं। जैसे एक तो पैम्पर करते हैं, एक प्रेज, तुम तो बहुत सुंदर हो, बिल्कुल चांद का टुकड़ा हो, मतलब बहुत बहुत ज़्यादा प्रेज करते हैं। तो ठीक है, अगर वो अच्छी है, सुंदर है, ये तो बहुत ही अच्छी बात है, पर उसको ये बताना है कि बाहरी सुंदरता ही सब कुछ नहीं होती, दिल भी सुंदर होना चाहिए। भाई वो बार बार सेल्फी ले रही है, हाँ ले, कोई दिक्कत नहीं है, पर अपना जो अंदर का है ना, अपना जो दिल है, अपनी जो नेचर है, उसको भी अच्छा बनाना है, वो ज़्यादा खूबसूरत होनी चाहिए। उसको ये बताना चाहिए कि ज़रूरी नहीं है कि खूबसूरत लोग अच्छे हों, पर अच्छे लोग ज़रूर खूबसूरत होते हैं। इस तरह की सीख देनी है उसको। अब आती है चौथी बात, डर बिठा के रखते हैं। डर कैसे कि जैसे अकेले नहीं जाना, या अंधेरा होने से पहले आ जाना, या ये जगह तुम्हारे लिए सेफ नहीं है, या फिर बॉयज़ को लेके कि लड़के तो अच्छे नहीं होते, लड़कों से डिस्टेंस मेंटेन करके रखना चाहिए। जैसे कुछ पेरेंट्स तो ऐसे होते हैं जैसे शुरू से ही गर्ल्स की जैसे एजुकेशन है तो कोएड में नहीं, लड़कों के साथ नहीं पढ़ेगी, मतलब लड़कों को तो एक तरह से हवा बना के रखना, बहुत नेगेटिव बोलना कि बॉयज़ तो अच्छे होते ही नहीं है। तो क्या होता है स्टार्टिंग से ही ना वो दब्बू बन जाती है। एक तो अकेले नहीं जाना, एक ये बॉयज़ अच्छे नहीं होते, तो एक तो कॉन्फिडेंस उसका लूज होना शुरू हो जाता है, एक वो डरपोक बन जाती है। उसको ये बताना है कि रीज़न क्या है, भाई हम जो मना कर रहे हैं उसका रीज़न क्या है, किस लिए कहते हैं कि भाई अकेले नहीं जाना, अंधेरे में जल्दी घर आ जाना, अंधेरा होने से पहले आ जाना, उसको रीज़न बताना चाहिए और उसको बोल्ड बनाना है, कॉन्फिडेंट बनाना है, उसको सेफ्टी टिप्स बतानी है, किन किन चीज़ों का वो ध्यान रखे। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये बातें, बजाय कि फिर जैसे बाद में हम बोलते हैं ना कि अब जैसे क्या करें, लड़की कॉन्फिडेंट नहीं है, सामने बोलने से हकलाती है, घबरा जाती है, उसका रीज़न यही है कि उसकी परवरिश अच्छी नहीं हुई। बार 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 हम इस तरह से बोल बोल के बोल बोल के ना तो उसके अंदर नेगेटिविटी भर दी हमने, कॉन्फिडेंस ही लूज हो गया उसका, घबराहट होती है अब उसको। तो ज़रूरत क्या है कि ये चीज़ तो बिल्कुल ही नहीं करनी, कॉन्फिडेंट बनाना है उसको। अब आता है fifth point, as a girl तुम ये काम नहीं कर सकती, भाई लड़की हो तुम, तुम ये काम नहीं कर सकती। जैसे कि वो कोचिंग के लिए या जॉब के लिए बाहर पढ़ने जाना चाहती है, अपने घर से दूर दूसरे शहर में जाना चाहती है, मतलब ही नहीं। क्या हुआ तुमको पता नहीं है कि पड़ोस की लड़की गई थी, देखा नहीं था तुमने कैसे उसके पर लग गए थे, बाहर गई थी, तुम्हारी कजन गई थी, क्या हुआ था उसको पता नहीं है तुमको। तो बिल्कुल ही सिरे से ही नकार देना कि नहीं, मतलब ही नहीं है भाई तुम लड़की हो और बाहर जाके क्या हर्ष होता है, क्या होता है हम सबको पता है, इसलिए तुम यही रहो। या मान लीजिए वो आर्मी में जाना चाह रही है, वो नेवी में जाना चाह रही है, कोई स्पोर्ट्स में जैसे बॉक्सिंग में उसका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, मतलब ही नहीं है, ये तुम्हारे लिए नहीं है, ये चीज़ें तुम्हारे लिए नहीं है। कुछ इजी सी चीज़ देखो, जैसे मान लीजिए सब्जेक्ट भी है ना, तो उसका हिस्ट्री में, ज्योग्राफी में, मैथ्स में इंटरेस्ट है, तो नहीं कोई इजी सा देखो, तुम तो बस होम साइंस देख लो, आर्ट्स देख लो, ये चीज़ें तुम्हारे लिए नहीं है। मतलब उसको इस तरह से कहना, उसके कोई ड्रीम्स हैं, उसको फॉलो करना चाहती है, उसका कोई पैशन है, मतलब ही नहीं ना, तुम तो कंप्लीट टाइम वेस्ट कर रही हो। घर देखो तुम, खाना बनाना सीखो बस, तुम घर की सफाई करना सीखो तुम, ये तुम्हारे लिए ज़रूरी है। ये चीज़ें क्या है, जैसे मान लीजिए गिटार ही सीख रही है, फालतू में टाइम वेस्ट कर रही है, तो समझिए उसको, उसको फॉलो करने दीजिए उसके पैशंस को, क्या पता कल को वो क्या बन सकती है। एग्जाम्पल्स आप ऐसे नेगेटिव मत दीजिए कि वो पड़ोस की लड़की भाग गई थी या उसके पर लग गए थे या उसके ये हो गया था। कितने पॉजिटिव एग्जाम्पल्स हैं हमारे सोसाइटी में, वो दीजिए, एनकरेज करिए उसको, बोलिए कि हम तुम्हारे साथ हैं, तुम आगे बढ़ो, कदम कदम पे तुम अपने सपने पूरे करो। और कहाँ बोल रहे हैं, कितना नेगेटिव लेके जा रहे हैं। आप ज़रा मोटिवेशनल वीडियोस देखिए, ज़रा नज़रें उठा के देखिए, आज कितना बदलाव आ गया हमारे समाज में। गर्ल्स क्या ऐसी चीज़ है जो नहीं कर सकती।
करिए उनको मोटिवेट, करिए उनको एनकरेज, कहाँ लेके बैठ गए आप लोग। अब आता है सिक्स पॉइंट कि बेटी तो पराया धन होती है, तुम तो चली जाओगी। मतलब बार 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 उसको रियलाइज कराना तुम्हारी तो शादी हो जाएगी, जैसे आंगन की चिड़िया है तुम तो फुर से उड़ जाओगी। तो उसको ये लगने लगता है ये तो मेरा घर है ही नहीं, भाई मेरा घर तो कोई और है। बार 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 कह कह के उसको एहसास दिलाया जाता है तुम तो पराया धन हो। देखिए बेटी पराया धन होके भी पराई नहीं होती, इसलिए कभी हंस के बेटी की विदाई नहीं होती। कितना ही उसको पराया बोल लो, पर कभी दिल से तो सोचते ही नहीं है ना कि वो पराया धन है, अपना ही सोचते हैं ना। तो इस तरह से क्यों बार बार बोलना, वो अपने ही जिगर का टुकड़ा है, है कि नहीं। और कई बार क्या बोलते हैं कि ना तुम्हारी शादी तो बहुत अमीर लड़के से करेंगे, मतलब सपनों का राजकुमार, खूब पैसे वाला होगा। उससे उसको क्या फीलिंग आने लगती है, उसको ये लगता है कि भाई या तो मैं इतनी कैपेबल नहीं या मेरी फैमिली इतनी कैपेबल नहीं कि हम इतना कमा सकें, भाई ज़्यादा अमीर लड़के से शादी करनी है। या फिर जब ज़्यादा अमीर की बात करते हैं ना तो उसको ये लगता है कि भाई पैसा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हेल्दी रिश्ते से ज़्यादा पैसा इंपॉर्टेंट है, पैसा होना चाहिए। और कई बार जैसे बचपन से उसके मन में भर देते हैं ना, अमीर घर में करेंगे, अमीर घर में करेंगे, खूब पैसे वाला होगा, लखपति होगा, तो उससे क्या होता है कि उसके मन में क्या आ जाता है, इन केस बहुत ज़्यादा अमीर घर नहीं मिलता, मतलब सोच के हिसाब से नहीं मिलता, तो फिर लड़की हमेशा दुखी रहती है, पूरी ज़िंदगी दुखी रहती है कि कहाँ कितने सपने देखे थे, इतना अमीर घर होगा, बड़ा सा घर होगा, बड़ी सी गाड़ी होगी, ये होगा वो होगा, विदेश घूमने जाएंगे, यहाँ तो कुछ भी नहीं है। फिर वो सारी उम्र दुखी रहती है। इसलिए नहीं कहनी चाहिए ये बातें। अब आता है सेवेंथ पॉइंट, और वो ये कि जाने अनजाने हम कुछ ऐसा बोल जाते हैं, भाई हम तो ये सोच रहे हैं कि हम तो अपनी बेटी की प्रेस कर रहे हैं, पर हो इसके उल्टा रहा है। जैसे कि हम ये बोल जाते हैं, बहुत फ्रीक्वेंटली बोलते हैं, भाई हमने तो अपनी बेटी को बेटे की तरह पाला है, इसकी परवरिश तो बिल्कुल बेटे की तरह की है। कहीं ना कहीं हम ये दिखा रहे हैं कि बेटा बेटी की परवरिश अलग होती है। मतलब हम इंटेंशनली नहीं बोल रहे, पर हम तो इनडायरेक्ट वे में ये दिखा रहे हैं कि कहीं ना कहीं हम इसकी परवरिश बेटे की तरह कर रहे हैं, क्योंकि बेटे की परवरिश अलग ढंग से होती है, हम वैसे ही कर रहे हैं। तो एक ये चीज। फिर आज की लड़की लड़कों से कम थोड़ी ना है, वो है ना मारी छोरी छोरों से कम थोड़ी ना है, तो मतलब छोरे ज्यादा है, छोरे या लड़के थोड़ी सी और अपर स्टेज में है, इस तरह से बोल रहे हैं ना हम कि छोरों से कम नहीं है। इसका क्या मतलब हुआ? देखिए टैलेंट तो, अगर टैलेंट की बात करें गर्ल्स में, तो वो तो पहले भी कभी कम नहीं था, मतलब हमेशा से ही खूब रहा है।
पर ये अलग बात है कि पहचान उसको अब मिल रही है, पहले नहीं थी। समाज में जैसे समय बदलता है तो धीरे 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 फ़र्क आना शुरू हो जाता है। आज से अगर 30 साल, 40 साल, 50 साल पहले का इतिहास उठा के देखें तो कितना फ़र्क है आज की डेट में अगर तुलना करें तो। तो चेंज तो आ ही रहा है और अच्छी बात है, ये चीज़ें बहुत अच्छी हैं, आगे निकलने का, आगे बढ़ने का मौका दे रहा है। तो हम पिछड़ी सोच लेके किस लिए बैठे हैं। कई बार क्या करते हैं कि जैसे ना बहुत बड़ी जिम्मेदारी समझते हैं बेटी का होना, बोझ समझते हैं बेटी का होना, बस एक बार तेरी शादी हो जाए, बार बार बात बात पे जताना, बस एक बार तेरी शादी हो जाए, इस जिम्मेदारी से निमट जाए, गंगा नहा आएंगे हम, मतलब एक बार बस निमट जाए, तेरी शादी हो जाए, तो ये लगता है कि मैं तो बहुत बड़ी बोझ हूँ। जैसे मान लीजिए पेरेंट्स हैं और एक डॉटर है, तो फादर को या मदर को किसी तरह की कोई प्रॉब्लम हो गई तो इलाज के लिए पैसे चाहिए, वो लड़की के लिए फिक्स डिपॉजिट करा रखे कि शादी के काम आएंगे, तो वो नहीं निकाल रहे, तो लड़की को महसूस होता है कि देखो मेरी वजह से क्या क्या कर रहे हैं, मतलब मुसीबत उठा रहे हैं, तो इनडायरेक्ट वे में मैं मुसीबत हूँ, मैं प्रॉब्लम हूँ, मैं बोझ हूँ। या कई बार क्या कह देते हैं कि काश तू लड़का होती, काश तू बेटी ना होती, तू बेटा होती। तो उसको कहीं ना कहीं ना फीलिंग होती है कि क्या ये क्या मतलब हुआ, क्या मैं इतनी कमजोर हूँ, क्या मैं इतनी कैपेबल नहीं हूँ कि मैं कुछ कर सकूं अपने पेरेंट्स के लिए। तो देखिए ये हैं कुछ बातें, इस तरह की बातें नहीं कहनी चाहिए। इस तरह से कह के ना उनकी फीलिंग्स हर्ट होती हैं और वो जो आगे करना चाह रही हैं लाइफ में, कुछ बनना चाह रही हैं, नहीं बन पाएंगी, ब्रेक लग जाएगा आगे बढ़ने से। स्पीड ब्रेकर्स हैं ये बातें, पीछे होती जाएंगी, स्पीड स्लो होती जाएगी, इसलिए उनको एनकरेज कीजिए, मोटिवेट कीजिए। देखिए अगर बेटा भाग्य से होता है ना तो बेटियां सौभाग्य से होती हैं और उस घर में रहमत बरसती है जिस घर में बेटियां खिलखिलाकर हंसती हैं। अपने घर की जान होती हैं बेटियां और दो कुलों का मान होती हैं बेटियां। तो बेटियों को ना एकदम स्ट्रॉन्ग बनाइए। देखिए बेटियों को चांद जैसा नहीं बनाना कि सब उनको नज़र भर भर के देखें, उनको बनाना सूरज जैसा, उसकी तरफ देखना भी हो ना नज़र उठा के देखा ही ना जाए, आंखें चौंधे आ जाएं, इस तरह की बनानी चाहिए अपनी बेटियां। वैसे आप बताइए आप क्या सोचते हैं, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये YouTube वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा और इसमें जो एक बेल आइकॉन है ना ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।